हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में भारत के पर्वत के बारे में डायग्राम के माध्यम से देखेंगे, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन का भी अध्ययन करेंगे। हमने इसके पहले वीडियो में विश्व के प्रमुख पर्वत के बारे में बताए हैं। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखा, देखा होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहां से आप वह वीडियो देख सकते हो। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पर्वत किसे कहते हैं, पठार किसे कहते हैं और पहाड़ के बारे में हम देख लेते हैं। जो पर्वत होता है इसका आधार है वह चौड़ा होता है। जो पर्वत होता है उसका आधार चौड़ा होता है और इसका शीर्ष है वह नुकीला होता है, ऐसा नुकीला होता है इसका शीर्ष और आधार से चौड़ा होता है और अपने आसपास के पर्वत से, पहाड़ से, अपने आसपास के पहाड़ से वह अत्यधिक ऊंचे रहते हैं, उसको पर्वत कहते हैं। ठीक उसी प्रकार पठार किसे कहते हैं? पठार वह भाग होता है जहाँ इसका ऊपरी भाग है वह समतल होता है, मेज के भांति सपाट होता है और इसका ऊंचाई बहुत ही कम रहता है, पर मेज की भांति यह सपाट होता है, उसको पठार कहते हैं। पहाड़ किसे कहते हैं? पहाड़ पर्वत का छोटा रूप है, पर्वत का छोटा रूप है पहाड़। आप इसे पर्वत का पुत्र मान सकते हो, उसको पहाड़ कहते हैं। सबसे पहले हम यहाँ अरावली पर्वत श्रृंखला का अध्ययन करेंगे, जिसमें हमने हिमालय का पूरा डिटेल में अध्ययन किए हैं। अब हम अरावली पर्वत श्रृंखला का अध्ययन करेंगे। यह गुजरात से लेकर, जो अरावली पर्वत श्रृंखला है वह गुजरात से लेकर राजस्थान और हरियाणा तक फैला हुआ है। यह अरावली पर्वत श्रृंखला है वह गुजरात से लेकर राजस्थान हरियाणा तक फैला हुआ है। इसका 80 प्रतिशत भाग है वह राजस्थान में आते हैं। जो अरावली पर्वत श्रृंखला है उसका 80 प्रतिशत भाग है वह राजस्थान में आते हैं। यह बात आपको ध्यान में रखना है। मैप पर लोकेशन अरावली पर्वत श्रृंखला का यहाँ पर आप देख सकते हो। भारत का सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है वह है अरावली पर्वत श्रृंखला। भारत का सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है अरावली पर्वत श्रृंखला। इसकी सर्वोच्च चोटी है गुरु शिखर। गुरु शिखर इसका सर्वोच्च चोटी है और इसका ऊंचाई है वह 1722 मीटर है। 1722 मीटर है गुरु शिखर की ऊंचाई, जो कि यह अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है। यह पर्वत श्रेणी है वह 570 बिलियन वर्ष पुरानी है। 570 बिलियन वर्ष यह अरावली पर्वत श्रृंखला श्रेणी है वह पुरानी है। ये भारत की ही नहीं विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला में से एक है। जो अरावली पर्वत श्रृंखला है वह भारत की ही नहीं यह विश्व की पर्वत श्रृंखला में से एक है। और यह जो अरावली पर्वत है वह गुजरात से लेकर राजस्थान हरियाणा तक 800 किलोमीटर तक की इसकी लंबाई पर फैला हुआ है। यह 800 किलोमीटर तक लंबाई है राजस्थान से लेकर हरियाणा तक इसका। फिर देखते हैं जो नर्मदा नदी है और ताप्ती नदी, नर्मदा नदी और ताप्ती नदी के बीच है सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला। सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला नर्मदा नदी और ताप्ती नदी के बीच है। जो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च चोटी है धूपगढ़, इसकी ऊंचाई है वह 1350 मीटर है सतपुड़ा पर्वत श्रेणी का। जो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है वह ढक्कन के पठार का ही भाग है, जो कि तीन भाग में बटी हुई हैं। पश्चिम में इसे राजपीपला की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी को पश्चिम में इसे राजपीपला की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश में इसके भाग को महादेव की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है और मध्य प्रदेश में इसके भाग को महादेव की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है और पूर्व में इसके भाग को मैकल पर्वत के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश में इसके भाग को महादेव की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। पूर्व छत्तीसगढ़ में इसके स्थित भाग को मैकल पर्वत श्रेणी के नाम से जाना जाता है और पश्चिम में इसे राजपीपला की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। सतपुड़ा श्रेणी है वह सबसे ऊंची चोटी यहाँ की धूपगढ़ है, जो 1350 मीटर है, जो कि महादेव की पहाड़ी का ही हिस्सा है। उसके बाद है मैकल पर्वत श्रेणी। मैकल पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च ऊंची चोटी है वह अमरकंटक है। इस एक हजार छत्तीस, एक हजार छत्तीस मीटर इसकी कुल ऊंचाई है मैकल पर्वत श्रेणी का। फिर है गिरी की पहाड़ी। गिरी की पहाड़ी, गिरी की पहाड़ी है वह गुजरात में है। गिरी की पहाड़ी वह गुजरात में है। यहाँ, यहाँ पर है लोकेशन मैप में इसका गिरी की पहाड़ी का। यह एशियाई शेरों के लिए विख्यात है। गिरी वन राष्ट्रीय उद्यान इसी क्षेत्र में स्थित है। जो गिरी की पहाड़ी है वह एशियाई शेरों के लिए यह विख्यात पाया जाता है। गिरी वन राष्ट्रीय उद्यान है वह इसी, इसी क्षेत्र पर आता है। फिर है अजंता पर्वत श्रेणी। अजंता पर्वत श्रेणी है यह पूरी तरह से महाराष्ट्र में स्थित है। जो अजंता पर्वत श्रेणी है वह पूरी तरह से कहाँ स्थित है? यह पूरी तरह से महाराष्ट्र में स्थित है। मैप में लोकेशन यहाँ देख सकते हो। इस पर्वत श्रेणी में स्थित गुफाएं गुप्तकालीन चित्रकला के लिए विश्व में प्रसिद्ध हैं। जो अजंता पर्वत श्रेणी में स्थित गुफाएं हैं वह गुप्तकालीन चित्रकला के लिए विश्व भर में यह गुफाएं हैं वह प्रसिद्ध हैं। सतमाला की पहाड़ी हरिश्चंद्र पर्वत की श्रृंखला महाराष्ट्र में स्थित है। साथ ही साथ सतमाला पर्वत श्रृंखला इसी महाराष्ट्र पर स्थित है। फिर देखते हैं पूर्वी घाट। पूर्वी घाट और पश्चिम घाट। पूर्वी घाट के पर्वत श्रृंखला, पश्चिम घाट की पर्वत श्रृंखला को देखेंगे। पूर्वी घाट और पश्चिम घाट दोनों आकर नीलगिरी पर्वत श्रेणी में मिलती हैं। यह पूर्वी घाट है और ये पश्चिम घाट, यह दोनों पर्वत श्रृंखला आकर यहाँ नीलगिरी अन्नामलाई मिलती हैं।
नीलगिरी पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है वह डोडा बेटा, जो कि छब्बीस से सैंतीस मीटर है। छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है सबसे ऊंची चोटी नीलगिरी का, वह है डोडा बेटा। यहाँ पर पूर्वी घाट और पश्चिम घाट मिलते हैं और यह पहाड़ी स्थित हैं। ये पहाड़ी केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक राज्य में फैला हुआ है। नीलगिरी की पहाड़ी केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक राज्य में फैला हुआ है। नीलगिरी की पहाड़ी को पहाड़ी की रानी कहा जाता है। यह जो नीलगिरी की पहाड़ी है उसको पहाड़ियों की रानी कहा जाता है। इसकी सर्वोच्च ऊंची चोटी है वह डोडा बेटा, जो कि छब्बीस से सैंतीस मीटर है, जो दक्षिण भारत और दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, जो कि दक्षिण भारत की यह दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। प्रसिद्ध टोडा जनजाति यहीं पर निवास करती है। यह नीलगिरी की पहाड़ी में प्रसिद्ध टोडा जनजाति, यहाँ पर नीलगिरी की पहाड़ी में टोडा जनजाति रहता है। अन्नामलाई पर्वत श्रेणी, अन्नामलाई पर्वत श्रेणी, अन्नामलाई पर्वत श्रेणी है। इसके बाद अन्नामलाई पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है आईना मुड़ी, आईना मुड़ी इसकी सर्वोच्च चोटी है, जो कि दक्षिण भारत की सर्वोच्च चोटी है, जो कि दक्षिण भारत की सर्वोच्च चोटी है। ये पहाड़ी है आंध्र प्रदेश के कृष्ण नदी के दक्षिण में स्थित हैं, जो कि उत्तर से दक्षिण की ओर फैली हुए हैं। जो अन्नामलाई की पहाड़ी है यह आंध्र प्रदेश में कृष्ण नदी के दक्षिण में स्थित हैं और उत्तर दक्षिण की ओर यह पहाड़ी है वह फैला हुआ है। यह है अन्नामलाई की पहाड़ी, मुख्यतः केरल में है। इलायची की पहाड़ी है वह केरल में है, जो कि इलायची के लिए मशहूर है। इलायची की पहाड़ी कहाँ पाई जाता है? इलायची की पहाड़ी है वह केरल में है, जो कि इलायची के लिए मशहूर है। यहाँ पर है लोकेशन में इलायची की पहाड़ी को देख सकते हो। फिर है लक्षद्वीप समूह का पहाड़ी को देख लेते हैं। लक्षद्वीप समूह की सर्वोच्च ऊंची चोटी है वह नार्चो, नार्चो लक्षद्वीप का सर्वोच्च ऊंची चोटी है, जो कि सात सौ बावन मीटर है। नार्चो सात सौ बावन मीटर है, यह लक्षद्वीप की सर्वोच्च ऊंची चोटी है। फिर है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सर्वोच्च चोटी है सैंडिक इसकी सर्वोच्च चोटी है और इसकी ऊंचाई की बात करें तो वह सात सौ सैंतीस मीटर है। सात सौ सैंतीस मीटर है अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सर्वोच्च ऊंची चोटी, इसको आपको ध्यान में रखना है। फिर आते हैं मेघालय में। देखिए जो मेघालय में वह गोरो खासी जयंती, गोरो खासी जयंती पहाड़ी पाया जाता है। यहाँ पर गोरो खासी जयंती पहाड़ी पाया जाता है। यह कलर में है, उस हिसाब से मैप में आप देख सकते हो। गोरो खासी जयंती पहाड़ी वह मेघालय में पाया जाता है।
फिर है नागालैंड। नागालैंड में नागा की पहाड़ी है, नागालैंड में नागा की पहाड़ी पाई जाती है। मिजोरम में मिजो की पहाड़ी पाया जाता है। जो मिजोरम है वह मिजो की पहाड़ी पाया जाता है। मिजोरम में मिजो की पहाड़ी पाया जाता है। फिर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में डफला मिक्सी, डफला मिक्सी की पहाड़ी अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश में डफला मिक्सी की पहाड़ी पाया जाता है। यह आपको ध्यान में रखना है। डफला मिक्सी की पहाड़ी यह अरुणाचल प्रदेश है। अरुणाचल प्रदेश में डफला मिक्सी की पहाड़ी पाया जाता है। और ये मिजोरम है, मिजोरम में मिजो की पहाड़ी पाया जाता है। फिर अब हम प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन का देखेंगे। प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन का अध्ययन करेंगे। पहला है, किस हिमालय की चोटी को सागर माथा कहते हैं? तो माउंट एवरेस्ट। निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है, जो सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है वह है अरावली पर्वत श्रेणी। अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर कौन से हैं? तो अरावली पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है वह कौन सा है? शिखर है वह अरावली पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है। फिर है निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? तो पश्चिम घाट को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। पूर्वी घाट एवं पश्चिम घाट श्रेणियों में सम्मिलित स्थल है नीलगिरी की पहाड़ी। फिर है निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अन्ना ऐनामुड़ी। ऐनामुड़ी दक्षिण भारत की सर्वोच्च ऊंची चोटी है। फिर है गारो खासी जयंती किस राज्य में स्थित है? तो यह मेघालय में गारो खासी जयंती स्थित की पहाड़ी कहाँ स्थित है? गिरी की पहाड़ी कहाँ स्थित है? तो गिरी की पहाड़ी है वह गुजरात पर स्थित है। हमने इस वीडियो में भारत के प्रमुख पर्वत के बारे में जाने हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.